सुप्रभात बच्चों, मैं आज आपको पाठ तेरहवा विशेष अध्ययन हेतु कनुप्रिया लेखक है डॉक्टर धर्मवीर भारती। इस काव्य के माध्यम से हम राधा और कृष्ण के प्रति प्रेम, युद्ध की नीतियाँ, युद्ध में होने वाली हानि, पर्यावरण, कई बातें हम देखने वाले हैं। प्रथम हम लेखक का परिचय लेते हैं। डॉक्टर धर्मवीर भारती जी का जन्म 25 दिसंबर 1926 को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में हुआ। आपने इलाहाबाद में ही बीए तथा एमए हिंदी साहित्य किया। आपने आचार्य धीरेन्द्र वर्मा के निर्देशन में सिंध साहित्य पर शोध प्रबंध लिखा। अब ये सिद्ध साहित्य पर शोध प्रबंध भी उन्होंने लिखा है। यह शोध प्रबंध हिंदी साहित्य अनुसंधान के इतिहास में विशेष स्थान रखता है। आपने उन्नीस सौ उनसठ तक अध्यापन कार्य किया। पत्रकारिता की ओर झुकाव होने के कारण भारती जी ने मुंबई से प्रकाशित होने वाले टाइम्स ऑफ इंडिया पब्लिकेशन के प्रकाशन धर्मयुग का संपादन कार्य वर्षों तक किया। भारती जी की मृत्यु 4 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हुई। प्रयोगवादी कवि होने के साथ साथ आप उच्च कोटि के कथाकार तथा समीक्षक भी हैं। आपकी प्रयोगवादी तथा नई कविताओं में लोक जीवन की रूमानियत की झांकी मिलती है। आप एक ऐसे प्रगतिशील साहित्यकार कहे जा सकते हैं जो समाज और मूल्यों को यथार्थ परकता से देखते हैं। एक ऐसे दुर्लभ असाधारण लेखकों में आपकी गिनती है जिन्होंने अपनी सर्वतोमुखी प्रतिभा से साहित्य की हर विधा को एक नया अप्रत्याशित मोड़ दिया है।
आप अपने साहित्य में एक ताज़ा मौलिक दृष्टि लेकर आए। आपने सामाजिक संदर्भों, असंगतियों, अव्यवस्थाओं को उस दृष्टि से आंका है जो उन असंगतियों और अव्यवस्थाओं को दूर करने की अपेक्षा रखती है। आपको पद्मश्री व्यास सम्मान एवं अन्य कई राष्ट्रीय पुरस्कारों से अलंकृत किया गया है। ये हुआ लेखक का परिचय। धर्मवीर भारती आपने लेखनी के माध्यम से, पत्रकारिता के माध्यम से समाज परिवर्तन करते थे और उनकी लेखनी में वो ताकत थी और वह समाज परिवर्तन करने की उनकी आशा भी थी। और वे आपने इस लेखनी के माध्यम से लेख भी लिखते थे। अब उनकी प्रमुख कृतियाँ कौन कौन सी है? गुनाहों का देवता, सूरत, सूरज का सातवां घोड़ा, ये उपन्यास है। सात गीत वर्ष, ठंडा लोहा, कनुप्रिया कविता संग्रह है। मुर्दों का गांव, चांद और टूटे हुए लोग, अस्कर वाइल्ड की कहानियां, बंद गली का आखिरी मकान, ये उनके कहानी संग्रह है। नदी प्यासी थी, ये एकांकी है। आंधा युग, सृष्टि का आखिरी आदमी, ये काव्य नाटक। सिंध साहित्य या सिद्ध साहित्य, ये क्या है? साहित्यिक समीक्षा है। एक समीक्षा मानव मूल्य और साहित्य कहानी, अकह अकहानी पशंती, ये निबंध आदि है, आदि उनकी रचनाएं हैं, प्रमुख कृतियां हैं। अब कृति परिचय लेते हैं। आधुनिक काल के रचनाकारों में डॉक्टर धर्मवीर भारती मूर्धन्य साहित्यकार के रूप में प्रतिष्ठित है। कनुप्रिया भारती जी की अनूठी और अद्भुत कृति है, जो कनु यानी कन्हैया की प्रिया अर्थात राधा के मन में कृष्ण और महाभारत के पात्रों को लेकर चलने वाला काव्य है। कनुप्रिया कृति हिंदी साहित्य और भारती जी के लिए मील का पत्थर सिद्ध हुई है। कनुप्रिया पर समीक्षात्मक पुस्तकें लिखी गई, परिचर्चाएँ भी हुई, परंतु कनुप्रिया का काव्य प्रकार अब तक कोई भी समीक्षक निर्धारित नहीं कर पाया है कि यह महाकाव्य है या खंडकाव्य, उसे गीति काव्य कहे अथवा गीति नाट्य। परिणामता कनुप्रिया निश्चित रूप से किस काव्य वर्ग के अंतर्गत आती है यह कहना कठिन हो जाता है। यह ऐसी अनूठी काव्य रचना है जिसके माध्यम से हमें महाभारत में जो युद्ध होने वाला था उसकी हानियां कौन-कौन सी होने वाली है। कनु यानी कृष्ण, कनुप्रिया यानी राधा। अब कुछ आलोचकों के अनुसार कनुप्रिया महाकाव्य नहीं है। वैसे तो कनुप्रिया में महाकाव्य के अनेक लक्षण विद्यमान है। देखो, कुछ आलोचकों के अनुसार कनुप्रिया महाकाव्य नहीं है। वैसे तो कनुप्रिया में महाकाव्य के अनेक लक्षण विद्यमान है, किंतु उनका स्वरूप परिवर्तित है। इसमें नायक प्रधान न होकर नायिका प्रधान है, यानी कि कौन? राधा प्रधान है। नायक यहाँ पर प्रधान है क्या? नहीं है। ऐसी एक आधी कहानियां रहती है रहती है जहाँ पर नायिका प्रधान रहती है, यहाँ पर भी नायिका प्रधान है। अब नायक जो है यहाँ पर प्रधान है क्या? नहीं है। काव्य में सर्गबद्धता है, परंतु कनुप्रिया आधुनिक मूल्यों की नई कविता होने के कारण इसमें छंद निर्वाह का प्रश्न अप्रासंगिक है। प्रकृति चित्रण अवश्य है, परंतु वह स्वतंत्र विषय नहीं, उपादान बनकर उपस्थित है। संक्षेप में कहना हो तो कनुप्रिया में महाकाव्य के संपूर्ण लक्षण आपने शास्त्रीय रूप में प्राप्त नहीं है। देखो, कनुप्रिया में संपूर्ण लक्षण जो है शास्त्रीय है क्या? नहीं है। यहाँ पर किस प्रकार दिया गया है देखो, वैसे तो कनुप्रिया में महाकाव्य के अनेक लक्षण विद्यमान है, किंतु उनका स्वरूप परिवर्तित है। ठोस कुछ है क्या? नहीं है, परिवर्तनीय है। इसमें नायक प्रधान है क्या? नहीं है, नायिका प्रधान है। काव्य में सर्गबद्धता है, परंतु कनुप्रिया आधुनिक मूल्यों की नई कविता होने के कारण इसमें छंद निर्वाह का प्रश्न अप्रासंगिक है। प्रकृति चित्रण अवश्य है, परंतु वह स्वतंत्र विषय नहीं है। धर्मवीर भारती जी ने प्रकृति चित्रण अलग नहीं दर्शाया है, उसका वर्णन जो है अलग तरीके से किया है क्या? नहीं है। अब उसमें संक्षेप में कहना हो तो कनुप्रिया में महाकाव्य के संपूर्ण लक्षण आपने शास्त्रीय रूप में प्राप्त नहीं है। अब शास्त्रीय रूप के दृष्टिकोण से देखा जाए तो उसमें वो रूप प्राप्त है क्या? नहीं, यह हम आगे जाकर देखने वाले हैं। अब कुछ आलोचकों के अनुसार कनुप्रिया में भारती जी ने सर्ग के रूप में गीत दिए हैं, परंतु इन गीतों को यदि अलग-अलग रूप में देखें तो ये अपने आप में पूर्ण लगते हैं। प्रकृति चित्रण भी उपादान के रूप में आता है। इसमें जीवन के किसी एक पक्ष का उद्घाटन नहीं होता है, अपितु राधा के मानसिक संघर्ष के प्रसंग व्यक्त हुए हैं। अतः कनुप्रिया को खंड काव्य की कोटि में भी नहीं रखा जा सकता। देखो, ये खंड काव्य है क्या? नहीं है। अब, अब आगे चलते हुए कुछ आलोचक आलोचकों के अनुसार कनुप्रिया में प्रगीत काव्य के अनेक गुण अवश्य प्राप्त होते हैं। प्रगीत का आवश्यक तत्व वैयक्तिक अनुभूति भी इसमें व्यक्त हुई है।
अर्थात राधा के भावाकुल उद्गार आदि से अंत तक राधा अपने ही परिप्रेक्ष्य में कनु के कार्य व्यापार को देखती है, लेकिन कनुप्रिया के गीतों में गेयात्मकता नहीं है, जिसे महादेवी वर्मा प्रगीत काव्य के अत्यावश्यक लक्षण के रूप में स्वीकार करती है। कनुप्रिया के गीत एक श्रृंखला के गीतों के रूप में ही अर्थ गांधीर्य उपस्थित करते हैं। अतः कनुप्रिया को शुद्ध रूप से प्रगीत काव्य की संज्ञा नहीं दी जा सकती। देखो, अब कनुप्रिया के रचयिता डॉक्टर धर्मवीर भारती ने स्वयं कनुप्रिया को किस काव्य कोटि में रखना चाहिए, इस पर अपना मंतव्य व्यक्त नहीं किया है। वे काव्य की साहित्यिक शिल्प की कोई विवेचना भी नहीं करते हैं, अतः उनकी ओर से कनुप्रिया के काव्य प्रकार का कोई संकेत नहीं मिलता है। कनुप्रिया में बाहों की एक धारा बहती है जो एक कड़ी के रूप में है। देखो, उनकी रचना में कौन सी रचनाएं है, किस प्रकार की रचना है, उनके काव्य में नहीं दिखाई देती है। अब ये विधा जो है पद्य नई कविता है। विधा कौन सी है? नई कविता है। अब कनुप्रिया किस पर आधारित है? देखो, कनुप्रिया राधा और कृष्ण के प्रेम और महाभारत की कथा से संबंधित कृति है। कनुप्रिया किससे है? राधा और कृष्ण के प्रेम और महाभारत की कथा से संबंधित कृति है। कृति में बताया गया है कि प्रेम सर्वोपरि है और युद्ध का अवलंब करना निरर्थक है। युद्ध से कौन-कौन सी हानियां होती है, युद्ध में जिन लोगों पर किस प्रकार का प्रसंग आ सकता है, कोई जान सकता है क्या उसे? नहीं। अब राधा कृष्ण से महाभारत युद्ध को लेकर कई प्रश्न पूछती है। किसे? कनु को, कृष्ण को। कौन पूछती है? राधा पूछती है।
महाभारत युद्ध में हुई जीत और हार, कृष्ण की भूमिका, युद्ध का उद्देश्य, युद्ध की भयावहता, सैन्य संहार आदि बातों से संबंधित राधा का कृष्ण से हुआ तर्क संगत संवाद इस काव्य में चार चाँद लगा देता है। इस काव्य के माध्यम से महाभारत में होने वाले युद्ध के कारण सैनिकों के, सैनिकों का संहार, राधा पूछ रही है कृष्ण को कि युद्ध का उद्देश्य क्या है, युद्ध की भयावहता किस प्रकार की होगी, इसमें कृष्ण का, कृष्ण की भूमिका क्या है, वो युद्ध में क्यों जा रहे हैं, उसके पीछे कारण क्या है, ये सब कुछ बातें देखने को मिलती है। देखो, अब आगे चलते हुए हमें यह देखना है कि डॉक्टर धर्मवीर भारती जी की महाभारत युद्ध की पृष्ठभूमि में लिखी कनुप्रिया कृति हिंदी साहित्य जगत में अत्यंत चर्चित रही है। कनुप्रिया का प्राण स्वर बहुत ही भिन्न है। कनुप्रिया आधुनिक मूल्यों का काव्य है। उसकी मूल संवेदना आधुनिक धरातल पर उत्पन्न हुई है। उसका आधार मिथक है। यह मिथक राधा और कृष्ण के प्रेम और महाभारत की कथा से संबंध है। देखो क्या है, महाभारत से संबंध रखता है ये महाकाव्य। कनुप्रिया अर्थात कन्हैया की प्रिय सखी राधा है। कौन है कनुप्रिया? यानी अर्थात कन्हैया की प्रिय सखी राधा है। और कनु यानी कौन? कृष्ण। राधा को लगता है कि प्रेम त्याग कर युद्ध का अवलंब करना निरर्थक बात है। यहाँ कनु उपस्थित नहीं है, उन्हें जानने का माध्यम है राधा। धर्मवीर भारती का मानना है कि हम बाह्य जगत को जीते रहते हैं, सहते और अनुभव करते रहते हैं, चाहे वह युद्ध बाह्य जगत का हो चाहे बलिदान का, परंतु कुछ क्षण ऐसे भी होते हैं जब हमें अनुभूत होता है कि महत्व बाह्य घटनाओं के उद्वेग का नहीं है, महत्व है उस चरण तन्मयता के क्षण का, जिसे हम अपने भीतर साक्षात्कार करते हैं। यह क्षण बाह्य इतिहास से अधिक मूल्यवान सिद्ध होता है। इस प्रकार बाह्य स्थितियों की अनुभूति और चरण तन्मयता के क्षण को एक ही स्तर पर देखना किसी महापुरुष के सार्थक सामर्थ्य की बात होती है। देखो, आगे चलते हुए धर्मवीर भारती जी, डॉक्टर धर्मवीर भारती जी किस प्रकार का परिवर्तन किया है उन्होंने अपने लेखनी के माध्यम से। लेकिन कोई मनुष्य ऐसा भी होता है जिसने बड़े सहज मन से जीवन जिया है, चरण तन्मयता के क्षणों में डूबकर जीवन की सार्थकता पाई है। अतः उसका यह आग्रह होता है कि वह उसी सहज मन की कसौटी पर सभी घटनाओं, व्यक्तियों को परखेगा, जांचेगा। देखो, ऐसा ही ऐसा ही आग्रह कनुप्रिया अर्थात राधा का है। आपने सखा कृष्ण से तन्मयता के क्षणों को जीना और उन्हीं क्षणों में आपने सखा कृष्ण की सभी लीलाओं की अनुभूति करना कनुप्रिया के भावात्मक विकास के चरण हैं। इसीलिए व्याख्याकार कृष्ण के इतिहास निर्माण को कनुप्रिया इसी चरम तन्मयता के क्षणों की दृष्टि से देखती है। देखो, अब राधा जो है अपने सखा कृष्ण को पूछ रही है, युद्ध का अवलंब करना निरर्थक बात है, प्रेम से युद्ध को त्याग भी जिया, त्यागा भी जा सकता है। युद्ध में होने वाली हानि किस प्रकार की होने वाली है, सैन्य संहार कितना होने वाले हैं, कितने सैनिकों की मृत्यु होने वाली है, इसके कारण राज्य में किस प्रकार की चेतना उत्पन्न होने वाली है, ये सब कुछ देखने वाले हैं। यहाँ पर कनु उपस्थित है क्या? नहीं है। डॉक्टर धर्मवीर भारती का क्या कर रहे देखो, उन्हें जानने का माध्यम है राधा। धर्मवीर भारती का मानना है कि हम बाह्य जगत को जीते रहते हैं, सहते और अनुभव करते हैं। अब देखो, ईश्वर हो मानव हो, यही पर उन दोनों में क्या है? परिवर्तन है। किस प्रकार का है देखो, मानव जो है उसकी दृष्टि जो है कम होती है। ईश्वर, ईश्वर में अहंकार होता है क्या? नहीं होता है। सर्वोपरि व्याप्त है वे तो सभी जगह पर है। वे ज्ञानी है और ज्ञानी होने के होने, होने के साथ साथ क्या है, इस सृष्टि के निर्माता भी है, विष्णु का अवतार है। और चाहे वह युद्ध बाह्य जगत का हो, चाहे बलिदान का, परंतु कुछ क्षण ऐसे भी होते हैं जब हमें अनुभूत होता है कि महत्व बाह्य घटनाओं के उद्वेग, उद्वेग का नहीं है, महत्व है उस चरण तन्मयता के क्षण का। देखो, अब लगता है ऐसा कि यह क्षण बाह्य इतिहास के अधिक मूल्यवान सिद्ध होता है। इस प्रकार बाह्य स्थितियों की अनुभूति और चरण तन्मयता के क्षण को एक ही स्तर पर देखना किसी महापुरुष की सार्थकता की बात होती है। लेकिन कोई मनुष्य ऐसा भी होता है जिसने बड़े सहज मन से जीवन जिया है, चरण तन्मयता के क्षणों में डूबकर जीवन की सार्थकता पाई है। अतः उसका यह आग्रह होता है कि वह उसी सहज मन की कसौटी पर सभी घटनाओं व्यक्तियों को परखेगा, जांचेगा। ऐसा ही आग्रह कनुप्रिया अर्थात राधा का है। आपने सखा कृष्ण से तन्मयता के क्षणों को जीना और उन्हीं क्षणों में आपने सखा कृष्ण के सभी लीलाओं की अनुभूति करना कनुप्रिया के भावात्मक विकास के चरण है। इतिहास व्याख्याकार कृष्ण के इतिहास निर्माण को कनुप्रिया इसी चरण तन्मयता के क्षणों की दृष्टि से देखती है। चरम किससे देखती है? तन्मयता के क्षणों की दृष्टि से देखती है। देखो, ये काव्य जो है धर्मवीर भारती जी ने बहुत ही उसमें विचार व्यक्त किए हैं। किसी एक विषय पर उन्होंने बातचीत की है क्या? नहीं है। सर्वोपरि, सर्व, सर्वोपरि क्या है? यहाँ पर कहा गया है। और यहाँ पर क्या करते हैं हम बच्चों? रुकते हैं और जो शेष भाग रह गया है वो कर लेते हैं। धन्यवाद।